क्रिकेट जगत से जोड़ी सबी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी दबाईए क्रिकेट की खबरे सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तों आईपेल 2019 के प्ले आफ के दूसरे मुकाबले में दिल्ली की टीम ने सन्राइजर्स हैदराबाद को मात दे कर अब इस आईपेल के सेमी फाइनल में अपनी जगा बना ली है इस मुकाबले में प्रत्वीशा ने बहतरीन अर्धशत किये पारी खेली वहीं लगभग हारे हुए मुकाबले को रिशप पंथ ने अकेले के दम पर ही दिल्ली को इस मुकाबले में हैदराबाद के खिलाफ एक रोमांचक जीद दिला दी लेकिन दोस्तों हम आपको बता दे कि रिशब पंत के आउट होने के बाद इस मुकाबले में एक और बड़ा मोड आया दरसल रिशब पंत के आउट होने के बाद दिल्ली की बल्लेबाजी लगभग खत्म हो गई थी और पिच पर दिल्ली के दो गेंद बाज कीमो पॉल और अमित मिश्रा बल्लेबाजी कर रहे थे इस मुकाबले की आखरी ओवर में दिल्ली को जीत के लिए पांच रणू के आवशकता थी लेकिन ये आखरी ओवर बहतरीन फॉर्म में चल रहे खलील एहमद डाल रहे थे उन्होंने इस ओवर में दिल्ली को माद देने की पूरी कोशिश की लेकिन इस ओवर की चौथी गेंद पर आईपियल इतिहास की एक अजीर सी घटना घटी दरसल खलील एहमद ने इस ओवर की चौथी गेंद अमित मिश्रा को स्लोवर गेंड डाली मिश्रा ने अपना बल्ला तो घुमाया लेकिन गेंद बल्ले को मिस करते हुए विकेट कीपर के पास पहुची लेकिन अमित मिश्रा ने इस गेंद पर रन दोड़ना चाहा लेकिन विकेट कीपर सहा ये गेंद गेंद बाज खलील एहमद के पास फेकी खलील एहमद ने ये गेंद पकड़ कर पीछे गूम के नॉन स्ट्राइकर एंड पर अमित मिश्रा को आउट करना चाहा लेकिन इस गेंद पर कहीं अमित मिश्रा आउट ना हो जाए इस वज़ा से वो खुद गेंद और स्टंप के बीच में आ गए और खलील एहमद ने जो ध्रोग किया था वो सीधे अमित मिश्रा को टकरा कर दूर चला गया ये देख कर खलील एहमद ने और कप्तान केन विलियम सन ने फिल्डिंग में छेड़ चाड़ करने की वज़ा से अम्पायर से अपील की अम्पायर ने भी ये डिसीजन थर्ड एम्पायर को सोपा दोस्तो हम आपको बता दे कि ICC के नियमों के मताबिक अगर कोई बल्ले बाज रन ले रहा हो और रन दोड़ते वक्त अचानक से वह अपनी दिशा चेंज करके फिल्डिंग में बाधा बने तो उस खिलाडी को आउट करार दिया जाता है और ऐसा ही अमित मिश्रा के साथ भ देने की वचा से उन्हें पवेलियन जाना पड़ा तो दोस्तों क्या आपके मताबिक अमित मिश्रा को इस तरह आउट दिया जाना चाहिए था या नहीं आप अपनी राएं नीचे कमेंट द्वारा जरूर दीजिएगा धन्यवाद